इन दिनों बिहार की राजनीती का सबसे बड़ा परिवार सुर्खियों में बना हुआ है और सुर्खियों में उनके रहने की वज़े भी काफी बड़ी है जी आपको बता दें कि लालू परिवार फिलाल विवादों में भी है बता दें कि आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेश प्रताप और उनकी बहु एश्वर्या के बीच की लड़ाई अब जग जाहिर हो चुकी है बता दें आपको कि दोरों के बीच तलाक को लेकर मामला फिलाल कोट में है लेकिन हाली में जिस तरह से ऐश्वर्या घर से भागती हुई बाहर निकली और उनके साथ जो सलूक हुआ उसके बाद से बिहार की राजमीती पूरी तरीके से चर्मर आ गई है बता दें आपको कि आरजेडी को उसका नुकसान हो गा या नहीं ये तो हम फिलाल नहीं कह सकते लेकिन यहाँ पर लालू परिवार मुसीबत में पस्ता चला जा रहा है बता दें आपको कि यहाँ पर एश्वर्या ने सीधे सीधे अपनी मास राबडी देवी और अपनी ननद मीसा भारती पर आरोप लगाया कि वो उन्हें खाने को नहीं दे रहे हैं उनका खाना उनके पिता के घर से आता है उन्होंने ये भी कहा कि नवरात्री के पावन अपसर पर जब वो किचन में पहुँची तो उन्हें किचन में गुसने नहीं दिया गया जिसके बाद उन्हें धक्का देकर घर से बाहर निकाल दिया गया इसके बाद लंबे समय तक चले ड्रामे के बाद पहिला आयोग के बीच में गुसने के बाद उन्हें घर पर एंट्री दी गई हाला कि मामला शान्थ होता दिखाई दे रहा था लेकिन हाली में तब तक लोगों तक ये बात बहुँच चुकी थी और हाली में इंटरनेट पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें लड़कियां यहां पर लालू परिवार को टार्गेट कर रही है बता दे आपको कि वाइरल वीडियो में कई लड़कियों ने ये कहा कि आश्वरिया के साथ जो सुलूख हुआ वो नहीं होना चाहिए था कई लोगों ने ये भी कहा कि ऐसे लोगों का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है क्योंकि जिस परिवार के लोग पढ़े लिखे नहीं होते वो औरतों के साथ इसी तरह का सुलूख करते हैं कई लड़कियों ने ये भी कहा कि तेजप्रता पढ़े लिखे होते तो एश्वरिया के साथ शयद ऐसी हरकत नहीं होती। अब इस तरह के इलजामों के बाद अब पूरे तरीके से यहाँ पर लालू प्रसाद यादव का परिवार पूरे तरीके से मुसीबत में फस्ता नजर आ रहा है। देखना है कि आने वाले समय में यह मामला और कितना तूल पकड़ता है। LD Newsroom की रिपूर्ट